नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपना online institute target with Alok में। मैं Ravi Tiwari उत्तर प्रदेश विशेष के दूसरे एपिसोड के साथ आपके समक्ष उपस्थित हूँ। कल हम लोगों ने पहला एपिसोड किया था, आप लोगों ने देखा, आप लोगों के कमेंट्स भी मैंने देखे और उसमें मैंने दो कमेंट्स प्रमुख रूप से पाए। पहला जो आप लोगों का कमेंट था वो ये था कि सर ये बताइए कि सबसे छोटे जिले को लेकर भी बात था। कुछ लोगों ने लिखा कि सर सबसे छोटा जिला भदोही है, संत रविदास नगर है, गूगल पे भी है और किताबों में भी है। कुछ लोगों ने लिखा सर सबसे छोटा जिला हापुड़ है, है ना। तो यहाँ पर एक कंफ्यूजन था। तो पहली तो ड्यूटी ये है कि उस कंफ्यूजन को आपको दूर करें। दूसरा, फिर उससे आगे बढ़ते हैं और हम लोगों ने जहाँ पे कल का वीडियो खत्म किया था वहीं से हम लोग आज का वीडियो शुरू करेंगे। उत्तर प्रदेश विशेष के वीडियो में मैं एक चीज आपको पहले से स्पष्ट कर दूँ, यहाँ पर आप अपने मन में कोई भी ये मत रखिएगा कि कौन सा एपिसोड कितने मिनट का होगा। यहाँ पर कोई एपिसोड 15 मिनट का भी हो सकता है और कोई एपिसोड 45 मिनट का भी हो सकता है। एपिसोड इस चीज पर डिपेंड करेगा कि पिछले दिन की जो विषय वस्तु छोड़ी गई है उस विषय वस्तु में कितना बचा हुआ है। जैसे मान लीजिए इसके बाद मुझे आपको जनगणना पढ़ाना है, एक बात कह रहा हूं, अब आज के ही एपिसोड में परिचय बचा हुआ है और मैं जनगणना शुरू कर दूँगा तो वो एपिसोड खराब हो जाएगा, उसका सीक्वेंस खराब हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम 45-45 मिनट के बड़े एपिसोड करें तो 45-45 मिनट के बड़े एपिसोड में 12 एपिसोड में खत्म हो जाएगा। हम लोग कुछ छोटे एपिसोड में करें, कुछ छोटे एपिसोड भी हो सकते हैं, तो सहजता से हो सकता है 15, 16 या 17 एपिसोड में खत्म हो जाए। तो कोई यहाँ पे हड़बड़ी मत रखिएगा। अगर छोटा एपिसोड है सीक्वेंस में तो आप छोटा ही पढ़ लीजिएगा और बड़ा एपिसोड है तो आप बड़ा ही पढ़ लीजिएगा। दो प्रश्न प्रमुख रूप से कल के कमेंट्स में मुझे आपके दिखाई दिए। पहला प्रश्न आपके कमेंट्स में था कि एक छोटा जिला जो था उत्तर प्रदेश का, उसके बारे में बात आप समझना चाहते हैं। और दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण कमेंट था वो ये था कि कुछ लोगों ने कहा कि सर परिचय जब दे रहे हैं तो एनसीआर में बहुत कंफ्यूजन है, आप एनसीआर के बारे में ही भी बता दीजिएगा। तो उसी परिचय से हम लोग शुरुआत करते हैं और कल हम लोगों ने जहाँ पे अपने एपिसोड को खत्म किया था आज वहीं से हम लोग अपने एपिसोड को शुरू करते हैं। एक और मैं बात आपको बता दूँ, आपके कमेंट्स में मुझे यह भी दिखा कि कुछ लोग कह रहे थे कि सर हम नोट्स बना रहे हैं। आपको नोट्स बनाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है बेटा, आप ध्यान से केवल मैप लेके चीजों को समझिए। आप एक यूपी का मैप ले लीजिए, आउटलाइन मैप जो होता है, आप उस मैपिंग पर ही अपने नोट्स को करिए। बाकी जो नोट्स की जहाँ तक बात है तो नोट्स सारे मैंने आपके लिए बनाए हैं, है ना। वो नोट्स आपको धीरे-धीरे एपिसोड वाइज आपको मिलने शुरू हो जाएँगे। जैसे पहले और दूसरे एपिसोड का जो नोट्स हो सकता है वो कल तक अपलोड हो जाएगा, है ना। तो उसके लिए आपको अलग से परेशान यहाँ पर नहीं होना है, रिलैक्स रहिए, नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। आइए ज्यादा समय न लेते हुए हम लोग आज अपनी बात को शुरू करते हैं।
तो पहले कल की ही बात से शुरू करते हैं। दो नाम हम लोगों के उसमें थे, एक था भदोही, है ना, भदोही उत्तर प्रदेश का एक जिला है, प्रयागराज का पड़ोसी है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, संत रविदास नगर भी कहते हैं, संत रविदास नगर भी कहते हैं। और दूसरी बात हुई थी हापुड़ के बारे में, हापुड़ के बारे में, ठीक है ना। मैंने कल आपको बताया था कि जो सबसे छोटा जिला है वो हापुड़ है। अगर आप देखिए गूगल पे ये जिला आता है, 2011 के आंकड़ों को अगर हम लोग देखें तो 2011 के आंकड़ों के अनुसार जब हम सबसे छोटे जिले की बात करते थे तो हम सबसे छोटे जिले के रूप में भदोही की या संत रविदास नगर की बात करते थे। यदि हम क्षेत्रफल को देखें तो यहाँ का भदोही का जो क्षेत्रफल है, है ना, वो कितना है आपका, एक हजार छप्पन किलोमीटर स्क्वायर, ये क्षेत्रफल है, एक हजार छप्पन किलोमीटर स्क्वायर। कहीं कहीं इस डाटा को आप देखिए तो एक दो किलोमीटर आपको कम भी मिलता है, गूगल पे भी अगर देखते हैं। हापुड़ का जो क्षेत्रफल है वो है आपका केवल 660 किलोमीटर स्क्वायर, है ना। अब आप देख लें क्षेत्रफल के हिसाब से अगर हम लोग बड़े जिले और छोटे जिले की बात करें, यहाँ पर आराम से आप लोग देखें तो बताओ भदोही का क्षेत्रफल उस हिसाब से बेटा कितना है, एक हजार छप्पन किलोमीटर स्क्वायर, गूगल कर लीजिए। और ये कितना है हापुड़, क्या है बताओ, 660 किलोमीटर स्क्वायर। तो वर्तमान में जो डाटा है, है ना, वर्तमान के डाटा के अनुसार अगर हम सबसे छोटा जिला, जिला देखें तो सबसे छोटा जिला कौन सा है, हापुड़। इसका मतलब जो आपकी जानकारी है वो बिल्कुल सही है और आप हापुड़ को ही लेके चलिए, क्योंकि संत रविदास नगर का जो डाटा है वो पुराना है और अब वो बदल दिया गया है, वो बदला जा चुका है। क्लियर? तो आपके लिए हापुड़ बिल्कुल सही जानकारी है और इसका जो क्या है एक हजार छप्पन है। अब जिन किताबों ने अपडेट नहीं किया है वहां पर आपको ये मिलेगा और जितनी भी नई किताबें हैं जिन्होंने अपडेट कर दिया है वहां पर आपको ये मिलेगा। तो पहले तो इसकी विषमता को क्लियर करिए, ये बिल्कुल क्लियर करिए। अब आज की बात शुरू करते हैं। दूसरी बात इसके बाद आती है कि सर एनसीआर के बारे में और क्लियर कर लीजिए, जो नेशनल कैपिटल रीजन है, ठीक है, नेशनल कैपिटल रीजन मतलब राजधानी क्षेत्र, जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है उससे लगे हुए उत्तर प्रदेश और हरियाणा के कुल कुछ हिस्से ऐसे हैं जो एनसीआर में समाहित हैं या एनसीआर में शामिल है, है ना। तो हमसे हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है कि एनसीआर में कौन से जिले उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। अगर हम उत्तर प्रदेश के जिलों की बात करें तो कुल 12 जिलों के बारे में हमेशा चर्चा होती है, है ना। इन 12 जिलों में से पहले क्रम में 7 जिलों को शामिल किया गया एनसीआर में, ठीक है। अगले क्रम में एक जिले को और शामिल किया गया एनसीआर में, और अभी 4 जिले शेष हैं जिनके बारे में बात चल रही है, जिनको एनसीआर में शामिल किया जाना है।
टोटल कितने हैं? बारह। ध्यान दीजिएगा, किया जाना है, ठीक है। इन बारह में से अगर हम लोग देखें तो आठ जिलों को एनसीआर में शामिल कर लिया गया है। तो अगर हम लोग इस समय के हिसाब से बात करें तो एनसीआर में शामिल जिले कितने हैं? आठ। और वो चार जिले जो शामिल किए जाने हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। क्लियर है? इनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो पहले देखिए, अगर हम बात करें कि एनसीआर कहां से कहां तक है, तो आप गौर से देखिए, ये आपका जो ये दिख रहा है एरिया, ये पूरा दिल्ली का एरिया है। अगर हम इसको यहां से ऐसे लें, इस चक्र को यहां से अगर हम बेटा ऐसे ले लें पूरा, तो ये आपका एनसीआर का एक चक्कर बनता है, है ना। ये आपका एनसीआर का एक चक्कर बनता है। और इसमें शामिल जिले जो बेटा हैं वो कितने हैं बताइए? आठ है। इन आठ जिलों का अगर हमें नाम लिखना हो जो इस चक्र में है, आप देख लीजिए, तो ये आठ डॉट के रूप में मैंने यहाँ पे अंकित किया है। क्या पहला जिला कौन सा है? सबसे पहले शामली, है ना। तो यहाँ पर अगर हम पहले जिले की बात करें तो कौन सा होगा बताओ? शामली शामिल है, ठीक है। प्रश्न पूछा जाता है कौन सा शामिल है। शामली के बाद तुरंत आइए तो क्या है? मुजफ्फरनगर। तो दूसरा जिला आपका कौन सा है बताइए? मुजफ्फरनगर है। तीसरे जिले की बात करें तो तीसरा जिला यहाँ पर कौन सा है? मेरठ है। फिर चौथा जिला कौन सा है बताइए? बागपत है। मेरठ के जस्ट बगल में लगा हुआ क्या है? बागपत है। फिर क्या है बताइए? गाजियाबाद है, गाजियाबाद है। फिर क्या है बताओ? गौतम बुद्ध नगर है, गौतम बुद्ध नगर है। और देखो गाजियाबाद गौतम बुद्ध नगर है। गौतम बुद्ध नगर के बाद ये देखिए हापुड़ की भी सीमा बाहर निकली है, तो इसके बाद क्या है बताओ? हापुड़ है, जो एनसीआर में जहां जिसकी सीमा एमपी एनसीआर तक जाती है हापुड़ है। और हापुड़ के बाद जो एक जिला आपका जिला है वो कौन सा है बताइए? बुलंदशहर है। कौन सा? बुलंदशहर। मैं यहां लिख दे रहा हूं बुलंदशहर। अब टोटल आप गिनिए कितने हो गए? आठ हो गए, है ना। कौन कौन से देखो, शामली एक, मुजफ्फरनगर दो, बागपत तीन, मेरठ चार, पूरा देख लीजिए, गाजियाबाद पांच, यहीं पे एक छोटी सी सीमा गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर के बीच में, तो ये हापुड़ की भी सीमा निकल के बाहर आती है, तो हापुड़ छह और फिर गौतम बुद्ध नगर सात और बुलंदशहर आठ। ये आठ जिले जो हैं ये कहां पे शामिल हैं बताइए? एनसीआर में वर्तमान समय में शामिल कर लिए गए हैं। क्लियर? आइए इसके बाद जिन चार जिलों के बारे में बातचीत की जा रही है कि इसके बाद इन चार जिलों को और शामिल किया जाना है, वो चार जिले आपके कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले देखिए, चूंकि शामली हो गया, मुजफ्फरनगर हो गया, तो ऊपर से बचा सहारनपुर। तो पहला जिला जो बचा है बेटा शामिल होने के लिए, वो पहला जिला कौन सा है आपका? आप कहेंगे सहारनपुर। सहारनपुर को शामिल किया जाना है पहले जिले के रूप में।
दूसरा देखिए, यहाँ से और नीचे इसकी सीमा विस्तृत करनी है मथुरा, है ना। सारे इस समय जो प्रयास हो रहे हैं वो ऐसे हो रहे हैं कि रेलवे लाइन से लेकर हर चीज का विकास कहाँ तक हो जाए, मथुरा तक हो जाए दिल्ली से। तीसरा जो है वो कौन सा है, अलीगढ़ आपका, ये ये जो हिस्सा है कौन सा है, अलीगढ़। और चौथा आपका कौन सा है बताइए, हाथरस। तो जिन चार जिलों को शामिल होने की बात अब की जा रही है, अगर हम उन चार जिलों की स्पष्ट रूप से बात करें तो वो कौन कौन से हैं बताओ, सहारनपुर, सहारनपुर है। फिर दूसरा इसके बाद कौन सा है बताइए, अलीगढ़ है, अलीगढ़, ठीक है। फिर तीसरा उसके बाद कौन सा है तो आप कहेंगे हाथरस है। फिर चौथा उसके बाद कौन सा है तो आप कहेंगे मथुरा है, मथुरा है, क्लियर। तो अब 12 जिले बेटा इससे प्रभावित हैं एनसीआर से, नेशनल कैपिटल रीजन। 8 जिलों को उत्तर प्रदेश के एनसीआर में शामिल किया जा चुका है और 4 जिलों को शामिल करने की बात चल रही है। मैंने सारा यहाँ से आपको दिखाया, क्लियर। सहारनपुर एकमात्र ऐसा जिला है जिसकी सीमा देखिए कहाँ पर, हिमाचल प्रदेश से भी लगती है और हरियाणा से भी लगती है। हरियाणा से भी सीमा लगती है और हिमाचल प्रदेश। तो सहारनपुर की सीमा ऊपर हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की सीमा को छूने वाला ये उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला है, है ना। हिमाचल प्रदेश की सीमा को छूने वाला उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला है। कल मैंने आपको बताया था ये सबसे उत्तरी जिला है और हिमाचल प्रदेश की सीमा को छूने वाला एकमात्र जिला है, क्लियर। तो ये हिमाचल प्रदेश हो गया यहाँ पे, क्लियर है। और हिमाचल प्रदेश की सीमा अक्सर आपसे पूछा जाता है दो राज्यों से, सॉरी सहारनपुर की सीमा दो राज्यों से लगती है, एक तो हिमाचल प्रदेश से और दूसरा हरियाणा से। ये यहाँ तक क्लियर हुआ। अब हम उत्तर प्रदेश की सीमा में बात करते हैं। उत्तर प्रदेश की सीमा एकमात्र अंतरराष्ट्रीय देश से लगती है, है ना। अपने प्रदेश की सीमा वो नेपाल है, एकमात्र अंतरराष्ट्रीय देश से लगती है और वो क्या है, नेपाल है। पूरब से पश्चिम की तरफ जाने पर इसका जो सही क्रम है, मतलब कितने जिलों से लगती है, पहले तो ये देखना है। तो देखो इसी में इसकी कलाकारी शुरू करते हैं, आप इसको देखना शुरू करिए, ठीक है। नेपाल से अगर हम पूरब से पश्चिम की तरफ जाएँ तो यहाँ से देखिए इसकी सीमा लगनी शुरू होती है महाराजगंज से, है ना। तो कितने हैं, सात। सबसे पहला है कौन सा, महाराजगंज, मतलब नेपाल से सीमा लगती है तो सबसे पहला कौन सा है, महाराजगंज। दूसरा यहाँ से कौन सा है बताइए, सिद्धार्थनगर। दूसरा कौन सा है, सिद्धार्थनगर। तीसरा यहाँ से आएँगे तो कौन सा है, बलरामपुर, बलरामपुर। चौथा कौन सा है यहाँ से, तो आप कहेंगे श्रावस्ती, ये श्रावस्ती है। पांचवा कौन सा है तो आप कहेंगे बहराइच, ये बहराइच है, ये नेपाल, नेपाल से सीमा लग रही है ना। छठवां कौन सा है, कल पढ़ा था सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी, लखीमपुर खीरी याद आ रहा है, चलो। और ये कौन सा है बताइए, पीलीभीत, ये कौन सा है बताइए? पीलीभीत। क्लियर? टोटल कितने हो गए? सात। तो नेपाल से जो क्रमबद्ध सीमा लगती है, आपसे अक्सर पूछा जाता है कि पूरब से पश्चिम की ओर। देखिए, अगर हम दिशाओं को ऐसे बांटें तो ये पूरब से पश्चिम की ओर के क्रम को सजाइए। तो पूरब से पश्चिम की ओर के क्रम को अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले क्या है बेटा? महाराजगंज है, फिर क्या है सिद्धार्थनगर है, फिर क्या है बलरामपुर है, फिर क्या है श्रावस्ती है, फिर क्या है बहराइच है, फिर क्या है खीरी है, फिर क्या है पीलीभीत है। ये चीज क्लियर हो गई। तो एनसीआर क्लियर हो गया और हमें यह भी क्लियर हो गया यहाँ पर कि जो है कहां अंतरराष्ट्रीय सीमा जो उत्तर प्रदेश की है वो आपकी कहां कहां से लगती है। क्लियर हुई बात? चलिए, ये सब क्लियर है। हाँ, अब कुछ और चीज क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। दिल्ली से सटे दो जिले कौन से हैं, है ना? तो देखिए, दिल्ली से सटे जो दो जिले हैं ना, वो दिल्ली से सटे दो जिले केवल हैं आपके। देखिए, ये दिल्ली है, एक तो है आपका गाजियाबाद और एक है आपका गौतम बुद्ध नगर, है ना। एक ये फैक्ट आप मिस मत करिएगा क्योंकि अक्सर आपसे पूछा जाता है। तो दिल्ली से सटे केवल दो ही जिले हैं, एक है आपका गाजियाबाद और एक है गौतम बुद्ध नगर। ये आपको क्लियर हो गया। यहाँ पर आपसे पूछे जाते हैं महोत्सव, है ना, और एक आपसे पूछे जाते हैं मेले। क्योंकि आज परिचय का आपका वो था और परिचय में हम लोगों ने कुछ ऐसे बात हम लोग कर रहे हैं, इसलिए कोई भी एक कंप्लीट टॉपिक नहीं लेना चाहते। महोत्सव एक बहुत छोटा सा टॉपिक है, तो हम लोग परिचय के साथ आज महोत्सव के एपिसोड को जोड़ लेते हैं। 20 महोत्सव ही होते हैं, आपको इन्हीं 20 महोत्सव को याद रखना है और इन्हीं 20 महोत्सव में आपसे प्रश्न भी आते हैं। तो मैं मैप में ही आपको बताता हूं ऊपर से नीचे तक कि कौन सा जिला किन महोत्सव से संबंधित है और 75 में से केवल 20 जिले आपको याद रखने हैं जो बारंबारता में आपसे पूछे जाते हैं और वो आपसे मिलान के रूप में भी महोत्सव के रूप में पूछ लिए जाते हैं और सीधे सीधे भी पूछ लिए जाते हैं कि ये महोत्सव कहां पे आयोजित किया जाता है। तो आइए इसके बारे में भी इसके बाद हम लोग कुछ बातचीत कर लेते हैं। तो देखिए, यदि हम महोत्सव की बात करें और महोत्सव को हम ऊपर से देखना शुरू करें, आप लोग भी मेरे साथ बनाए रहिएगा इसको, है ना। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर सरधना महोत्सव की। देखिए, सरधना महोत्सव कहां पे होता है बताइए? ये मेरठ में। सरधना महोत्सव आपका कहां पे है? मेरठ। ये जो हिस्सा है यहाँ पे सरधना महोत्सव का आयोजन किया जाता है। इसके बाद देखिए बदायूं को आप देख रहे हैं और यहां पर बरेली को, यहीं पर देखिए संभल, संभल के बारे में आप जानते होंगे, संभल में कल्कि महोत्सव का आयोजन किया जाता है और कल्कि महोत्सव कई बार आपसे परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि कल्कि महोत्सव का आयोजन आपका कहां किया जाता है? संभल में किया जाता है। और नीचे जब हम एक तरफ से उतरे तो अगर हम इसको देखें तो यहां पे इसके बाद आता है, फिर देखिए ये हिस्सा है फर्रुखाबाद। फर्रुखाबाद का ये जो हिस्सा है, तो फर्रुखाबाद में जिस महोत्सव का आयोजन किया जाता है उसको हम लोग कहते हैं कंपिल महोत्सव। फर्रुखा फर्रुखाबाद में किसका आयोजन किया जाता है? कंपिल महोत्सव। ये कई बार बेटा आपसे पूछा जा चुका है, मैं कह रहा हूं बीसी याद रखने हैं। कंपिल महोत्सव का आयोजन कहां पे किया जाता है बताइए? फर्रुखाबाद में।
मथुरा की अगर हम लोग बात करें तो यमुना महोत्सव का जो आयोजन किया जाता है वो कहाँ किया जाता है? मथुरा में किया जाता है। और इसके साथ साथ मथुरा में लठमार होली का भी आयोजन किया जाता है, जिसको आप लोग अच्छे से जानते हैं। तो यमुना महोत्सव के अलावा मथुरा में क्या है बताइए? लठमार होली भी यहाँ पर आयोजित की जाती है। होली का त्योहार 25 दिन यहाँ पर मनाया जाता है, है ना, मथुरा। इसके बाद नीचे हम लोग आगरा की अगर बात करें यहाँ पर, तो आगरा में तीन महोत्सव का आयोजन प्रमुख रूप से किया जाता है। कौन सा? ये जो लाइन आपको दिख रही है कहाँ की है? आगरा से, है ना। आगरा में तीन महोत्सव का आयोजन किया जाता है। ये लठमार होली और यमुना महोत्सव जो था, जैसे मैं यहाँ पे इंगित करता जाता हूँ। कंपिल महोत्सव, अगर आपको नोट्स बनाने में दिक्कत हो रही होगी तो कंपिल महोत्सव कहाँ पे है? फर्रुखाबाद में है। कहाँ पे? फर्रुखाबाद में, ठीक है। फर्रुखाबाद में आपका कंपिल महोत्सव है। यमुना महोत्सव की बात किया जाए, लठमार होली की बात, तो ये कहां पर बताइए? मथुरा में, ठीक है। आगरा में तीन महोत्सव, ताज महोत्सव आप जानते ही हैं, राम बारात उत्सव का आयोजन यहाँ पे किया जाता है। पिछली परीक्षा में वीडियो की आपसे पूछा गया था कि राम बारात का आयोजन कहाँ किया जाता है। राम बारात उत्सव मनाया जाता है कहां पर? आगरा में। और सुहलकुल महोत्सव हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है ये महोत्सव, है ना। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक कौन सा महोत्सव बताइए? हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है सुहुलकुल महोत्सव। सुहुलकुल महोत्सव आपका कहां मनाया जाता है बताइए? ये मनाया जाता है आपका आगरा में। तो ये तीन महोत्सव आपके कहां से हो गए बताइए? आगरा से। कानपुर की अगर हम लोग बात करें तो कानपुर में बिठूर गंगा महोत्सव, नोट करिएगा, मैं आपको नोट्स बना के दूंगा। कानपुर ये कहां से स्थित है? कानपुर। कानपुर में कौन सा महोत्सव? बिठूर गंगा महोत्सव कहां पे बताइए? कानपुर में। क्लियर है? आइए झांसी में जब हम लोग आते हैं, आयुर्वेद महोत्सव कहां पे? झांसी में। तो ये झांसी का है आयुर्वेद महोत्सव। मैं डार्क पेन ले लूं यहां पर। आयुर्वेद महोत्सव कहां पे मनाया जाता है बताइए? झांसी में। तो ये आयुर्वेद महोत्सव है आपका कहां पे बताइए? झांसी में, ठीक है। ललितपुर है ना, ललितपुर है यहाँ पे का। अब लब महोबा जब आप आएंगे तो यहाँ पे कजली महोत्सव, यहां पे बहुत कंफ्यूजन होता है। देखिए एक होता है कजली और एक होता है कजरी, मतलब इसको री कर देते हैं। तो कजरी जो है बेटा ना, कजरी एक लोकगीत है, कजरी एक लोकगीत है जो सोनपुर, सोनभद्र और मिर्जापुर के क्षेत्रों में गाया जाता है। तो कजरी की जब बात हो तो कजरी महोत्सव नहीं है, कजरी एक लोकगीत है जो सोनभद्र और मिर्जापुर के क्षेत्रों में गाया जाता है। बल्कि कजली एक महोत्सव है जो कहां पर बनाया जाता है? महोबा में आयोजित किया जाता है। तो इन दोनों में अंतर है। कजली क्या है बताइए? महोत्सव है, महोबा से संबंधित है। कजरी एक लोकगीत है जिसका आयोजन कहां? सोनभद्र में किया, जिस, जिसको सोनभद्र और मिर्जापुर के क्षेत्रों में गाया जाता है। सोन महोत्सव का आयोजन किया जाता है सोनभद्र में।
सोन महोत्सव का आयोजन सोनभद्र में। इलाहाबाद जो है प्रयागराज, इलाहाबाद में कुंभ मेले के तो हम लोग जानते ही उसको हम लोग मेले में पढ़ेंगे कुंभ अर्ध कुंभ को। त्रिवेणी महोत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष इलाहाबाद में होता है। प्रयागराज या इलाहाबाद में किस महोत्सव का आयोजन? त्रिवेणी महोत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष यहाँ पर आपका होता है। क्लियर? वाराणसी की बात करें तो सारनाथ महोत्सव का आयोजन कहाँ पे होता है? वाराणसी में होता है। सारनाथ लिखा हुआ है पूरा, है ना, ये थोड़ा सा बोर्ड अलग है। सारनाथ, सारनाथ महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया जाता है बताइए? वाराणसी में किया जाता है सारनाथ महोत्सव का आयोजन। क्लियर हुई बात? आइए सारनाथ से आगे जब आए तो कबीर उत्सव, कबीर उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है बताइए? तो आप देखिए गोरखपुर और बस्ती के बीच में संत कबीर नगर है ना, संत कबीर नगर का नाम हम लोगों ने सुना है। संत कबीर नगर में आयोजित किया जाता है आपका, संत कबीर नगर में आयोजित किया जाता है कबीर उत्सव, संत कबीर नगर में, ठीक है। बौद्ध महोत्सव मनाया जाता है श्रावस्ती में। बौद्ध महोत्सव कहां से संबंधित है? श्रावस्ती से संबंधित है ना। कन्नौज से संबंधित क्या है बताइए? संकला महोत्सव कहां से संबंधित है? कन्नौज से संबंधित है। संभल, कल्कि और सरधना महोत्सव कहां? ये आपको लगभग 20 महोत्सव है टोटल, है ना, 20 महोत्सव है और ये आपको मुंह जबानी बेटा याद होने चाहिए। इन्हीं 20 महोत्सव में से एक या दो महोत्सव आपसे पूछे जाते हैं। हम लोग ऐसे ही छोटे-छोटे एपिसोड में इनको क्लियर करेंगे। क्लियर? महोत्सव तो आज हम लोगों ने बस इतनी ही बात करेंगे, आज बहुत बड़ा एपिसोड नहीं रखेंगे। सबसे पहले हम लोगों ने एक बेसिक परिचय की बात की है ना, कुछ परिचय हम लोग कल कंप्लीट कर चुके थे, कुछ परिचय को आज कंप्लीट किया और इस परिचय की बात के बाद फिर हम लोगों ने बात किसके लिए के लिए कि बताइए, महोत्सव के लिए हम लोगों ने बात की। अगला एपिसोड जो होगा वो थोड़ा सा बड़ा होगा, क्योंकि वो पूरा ही एपिसोड किससे संबंधित होगा, आपका जनगणना से हिस्से से संबंधित होगा। तो जनगणना को हम लोग थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ेंगे। तो अगले एपिसोड में हम लोग जनगणना की बात करेंगे। जितना मैंने आपको पढ़ाया उसका नोट्स जल्द ही आपको दे दिया जाएगा। क्लियर? आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।